Hello everyone, welcome to this channel Nanak education point. Myself Heena takkar और आज हम बात करने वाले हैं कि आप लोगों के जो भी इंटरनल असेसमेंट थे जो कि बच्चों ने नहीं दिए थे किसी भी रीजन की वजह से, उनको, अ, डेट नहीं पता चली थी या वो कहीं चले गए थे या कुछ भी मिसिंग हो गया था और वो एग्जाम नहीं दे पाए थे, तो उनको ये कंपलसरी देना ही पड़ेगा। जिनका भी रह गया था वो दोबारा दे सकते हैं। तो मैं पहले सबसे पहले बीकॉम वालों की डेट शीट बताने वाली हूँ कि कब आपके एग्जाम्स हैं। तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो वो भी ले सकते हो। 5 अप्रैल को आप लोगों का बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट का 2 बजे आप लोगों का एग्जाम सेमेस्टर फर्स्ट का लिया जाने वाला है। 6 अप्रैल को बिजनेस लॉ का है, साथ ही साथ फाइनेंशियल अकाउंटिंग का असेसमेंट, ये इंटरनल असेसमेंट की बात हो रही है जिन्होंने एग्जाम नहीं दिए हैं। 8 अप्रैल को उन लोगों का फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर है, ये कंपलसरी है, देना ही पड़ेगा। जिन्होंने नहीं दिया वो जरूर दे दे, उनको ये आखिरी मौका मिला है, इसके बाद मौका मिलेगा नहीं, तो आपको ये जरूर से जरूर दे देना है, ठीक है। उसके बाद 10 अप्रैल को आपका ईवीएस का पेपर है, environmental science theory into practice, यानी 2 बजे वो लिया जाएगा। 11 अप्रैल को आप लोगों का इंग्लिश फ्लुएंसी का पेपर होगा। फिर 11 अप्रैल को जिनके पास hindi है या जो भी है वो सब लेंगे, 2 बजे का टाइमिंग है उन लोगों का, या जिनके पास पंजाबी संस्कृत जो भी है 11 तारीख को उनको लेंगे। 12 को इंग्लिश का है, ठीक है। और फिर 12 अप्रैल को कॉमर्स वालों का भी है जिनके पास फाइनेंस फॉर एवरीवन है, और साथ ही साथ hindi वालों का वो 12 अप्रैल को है। 13 अप्रैल को फिर से hindi है, और साथ ही साथ 13 अप्रैल को आप लोगों का constitution values and fundamental duties का 12 बजे आप लोगों का एग्जाम है। फिर साथ ही साथ 13 अप्रैल को आप लोगों को इंग्लिश का reading Indian fiction in English का 2 बजे पेपर है। टाइमिंग बिल्कुल सब कुछ सेम है, 2 बजे का रहेगा। और 13 अप्रैल को जिन लोगों के पास संस्कृत है या फिर योगा है उनका पेपर लिया जाने वाला है, राइट। तो इस तरीके से पेपर होने वाले हैं, सेमेस्टर फर्स्ट के ही है, ये टाइमिंग आप सबके सामने दिया गया है। लेकिन जो इंग्लिश कम्युनिकेशन का पेपर है वो 10 बजे लिया जा रहा है, कभी वो 2 पीएम पे लिया जा रहा है, ठीक है। तो ये देख लेना आपका जो भी, अगर आप बीकॉम से हो और आपका इंटरनल असेसमेंट रह गया था तो आपको जरूर से जरूर देना है। और ये अप्रैल में चालू हो जाएंगे, दिन बहुत ही कम है, अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो। आप देख सकते हो 5 अप्रैल से चालू है आप लोगों के बीकॉम प्रोग्राम वालों के, ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को बताती हूँ, अब हम बात करते हैं बीकॉम ऑनर्स वालों की, ठीक है। तो बीकॉम ऑनर्स की अगर मैं बात करूं तो बीकॉम ऑनर्स वालों का सबसे पहला जो पेपर है 5 अप्रैल को किसका है, मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड एप्लीकेशन का 10 बजे लिया जाएगा। 6 अप्रैल को आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो बेशक से ले सकते हो, ठीक है। शेड्यूल ये ऑनलाइन है, एमसीक्यू क्वेश्चंस रहेंगे आपके, ठीक है। साथ ही साथ 6 अप्रैल को आपका बिजनेस लॉ का 10 बजे पेपर है। 8 अप्रैल को आप लोगों का फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, बिजनेस ऑनर्स वालों का है, ठीक है। प्रोग्राम का अभी मैं बता चुकी हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। 8 अप्रैल को फाइनेंशियल अकाउंटिंग 10 बजे लिया जाएगा। 10 अप्रैल को आप लोगों का, अ, 10 बजे पेपर है, ठीक है। साथ ही साथ इन्वायरमेंटल साइंस है तो वो भी आपका 10 बजे रहेगा। 11 को आपका किस किस चीज का पेपर है, या तो Economics हो, इंग्लिश है, या फिर प्रिंसिपल ऑफ MICROECONOMICS जो भी है 10 बजे लिया जाएगा। कोड आपके सामने लिखे गए हैं। 12 तारीख को आप लोगों के पास इंग्लिश का है, इंग्लिश कम्युनिकेशन एवरीडे लाइफ, वो भी 10 बजे लिया जाएगा। जो भी आपका सब्जेक्ट है जिसमें से चॉइस है वो आप देख लेना। और 12 अप्रैल को फिर से commece का फाइनेंस फॉर एवरीवन 12 बजे नून में लिया जाएगा। फिर कॉमर्स वाले का, अगर कॉमर्स है तो कॉमर्स वाला लिया जाएगा। 12 अप्रैल को जिनके पास hindi है और रंगमंच है वो सब देख ले अपने अकॉर्डिंग। 13 अप्रैल को आप लोगों का जो एग्जाम लिया जा रहा है, पॉलिटिकल साइंस है, hindi है, जो भी है यहाँ पे सब दिए गए हैं। hindi वालों का जो पेपर है 10 बजे रहेगा और पॉलिटिकल साइंस वालों का 12 बजे नून में रहेगा। 13 अप्रैल को आप लोगों का इंग्लिश या फिर संस्कृत जो भी है, योगा वगैरह का reading Indian fiction in English का पेपर लिया जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पे बताया गया है, जो कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जो कैंडिडेट आर क्लिक टू, मतलब यहाँ पे आप लोगों को कहाँ पे क्लिक करना है, लॉग इन क्या करना है, वो सब यहाँ पे बताया गया है। इंस्ट्रक्शन को स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर आपको सोल का रोल नंबर डालना है, बारकोड एंटर करना है, ठीक है ना। साथ ही साथ एग्जामिनेशन का शेड्यूल जो है वो क्लिक करना है, ठीक है। एमसीक्यू क्वेश्चंस आ जाएंगे, वो आपको करने ही करने हैं। MCQ will be display on आपके स्क्रीन पे आ जाएंगे और आपको करेक्ट ऑप्शन क्लिक करना है और सबमिट पे आंसर जरूर कर देना है। सबमिट जब तक नहीं होगा तब तक वो आंसर आपका जो है वो नहीं माना जाएगा। ये सब इसलिए बता रही हूँ ताकि आप गलतियां ना करें। साथ ही साथ आप लोगों को टू अंडरस्टैंड वेरियस प्रोसेस यहाँ पे दिए गए हैं। ऑनलाइन एमसीक्यू बेस्ड जो है आप लोगों का क्लिक करना है assignment dot S O L dot D U dot A C dot in पे, ठीक है, इस तरीके से। तो ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। अगर कोई टेक्निकल इशू आ जाता है तो यहाँ पे नंबर भी मेंशन किए गए हैं, वेबसाइट भी यहाँ पे, मेल आईडी भी आपको डाली गई है। तो ये बीकॉम ऑनर्स वाला था, प्रोग्राम का मैंने बता दिया है। अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जो भी बीए इंग्लिश वाले हैं वो क्या क्या करेंगे, ठीक है। और अगर आप लोगों का कोई और है, यानी कि अगर आप बीए किसी और में कर रहे हैं या फिर, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, सोल जो है due dot A C dot in पे जाए और वहां से आप जो है शेड्यूल निकाल लेंगे, आपका डेट शीट मिल जाएगी आप लोगों को, ठीक है। सेमेस्टर फर्स्ट वालों का है जिनका असेसमेंट रह गया था वो लोग आप यहाँ पे जरूर दें, उसके बाद मौका नहीं मिलेगा तो जरूर से जरूर दे दें, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों का 5 अप्रैल को पेपर है, ठीक है, आप देख रहे हैं 10 बजे का। 6 अप्रैल को फिर से एक पेपर है लिटरेचर का 10 बजे। 8 अप्रैल को इंडियन क्लासिकल लिटरेचर का पेपर है 10 बजे। 10 तारीख को फिर से ईवीएस का पेपर है। 11 तारीख को आपका प्रिंसिपल ऑफ MICROECONOMICS है, ये बीए इंग्लिश वाले जो है उनका है, ठीक है, बीकॉम वालों दोनों बता दिए मैंने। 11 तारीख को आप लोगों का theory of equation and symmetries है। उसके बाद बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पेपर भी है 11 अप्रैल को, और 12 को फिर से जो भी आपके पास सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, कॉमर्स है, जो भी है वो है आप लोगों का। साथ ही साथ 13 तारीख को आपका constitution values and fundamental duties का 12 बजे पेपर होगा, और इंग्लिश का पेपर है 13 अप्रैल को, या संस्कृत योगा जो भी है 2 बजे का टाइम रहेगा। और ये जो जितने भी मैंने अभी नीचे आप लोगों को इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस बताए थे वो सारे सारे रीड कर ले। कोई भी दिक्कत आती है कॉल कर सकते हैं वहाँ पे, और लेकिन सबमिट पर जरूर क्लिक करें, ग्रीन स्क्रीन आ जाएगी, दैट मीन्स आप लोगों को क्लिक हो चुका है, ठीक है। सो आपको जरूर से जरूर देना है। मैंने सारे के सारी डेट शीट बता दी है। मुझे लगता है वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगे तो प्लीज अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much.